देश और प्रदेश की राजनीति में भैरों सिंह शेखावत को अगर नाम लिया जाए तो वह राजनीतिक पुरोधा के रूप में पहचाने जाते हैं। ये भी कहा जाता है कि उन्नीस सौ बावन में पहली बार जब विधायक बने थे तो लाल कृष्ण आडवाणी तो उनके छोटे भाई बिशन सिंह को चुनाव लड़ाना चाहते थे। बिशन सिंह की नौकरी लगी थी और भैरों सिंह शेखावत पुलिस की नौकरी छोड़कर आए थे, वह गाँव में खेती का काम कर रहे थे। तो ऐसी स्थिति में उनके छोटे भाई ने कहा कि मेरे बड़े भाई को चुनाव लड़ा लो, वो चुनाव लड़े और उस वक्त उनकी पत्नी ने दस रुपये अगर नहीं दिए होते तो वो टिकट नहीं, वो फार्म नहीं खरीद सकते थे और विधायक नहीं बन सकते थे। विधायक बने और उसके बाद राजनीति में उन्होंने ऐसे आयाम स्थापित किए कि जब आ, वो राज्यसभा के सदस्य थे और जब यहाँ राजस्थान में आ, सरकार गैर कांग्रेसी बनने वाली थी तो उन्हें अटल बिहारी वाजपेयी ने चुना और और चुना इसी वक्त में जब वो विधायक नहीं थे। इसके बाद उन्होंने छबड़ा से चुनाव लड़ा, उपचुनाव लड़ा और चुनाव जीते। और इसके बाद वे कह सकते हैं कि उन्नीस सौ सतहत्तर से उन्नीस सौ अस्सी तक पहली बार मुख्यमंत्री बने। उसके बाद उन्नीस सौ अस्सी से उन्नीस सौ बानवे तक दूसरी बार मुख्यमंत्री बने और उन्नीस सौ तिरानवे से उन्नीस सौ अट्ठानवे तक तीसरी बार मुख्यमंत्री बने। यह भी कहा जाए कि उन्होंने गरीबों के लिए अंत्योदय योजना शुरू की जो कि आज पूरे देश में प्रचलित है। उनके नाम ने उन्होंने गरीब को आगे बढ़ाने का, किसान को आगे बढ़ाने का काम किया। उन्होंने ये भी बात सही है कि गढ़ और जो राजपूत लोग ठाकर हुआ करते थे उन्हें भी लोन दे करके उनके गढ़ वगैरह को काफ़ी को होटल बनाया और उन्हें उन्होंने कमाने का एक नया साधन देने का काम भैरों सिंह शेखावत ने किया था। राजस्थान की राजनीति में अगर कहा जाए तो निश्चित से पुरानी बातों को याद करता हूँ। मैं भी उनसे कई बार मिला, कई बार उनसे बातचीत हुई, उनके साथ दौरे में भी गया। और वो जिस प्रकार के नेता, वो काफ़ी सबका ध्यान रखते थे, सबको बात करते थे और कई बार उनका जो दस्तावेज रखने का और जिस प्रकार से पुरानी राजनीति में पुरानी राजनीति की हिस्ट्री रखते थे लोगों की, उनके पास रखने का था। और कई बार विधानसभा में जो कुछ बोलते थे, कहीं भी कोई भी नेता उनका विरोध नहीं कर पाता था। और उनके पास दस्तावेज के अनुसार नरेंद्र सिंह भाटी एक ऐसा विधायक हुआ करते थे कि वो उनके पुराने चीज़ों को, हिस्ट्री को बताते थे। और एक बार तो विधानसभा में जब मैं मौजूद था तो हरिशंकर भावड़ा ने उन्हें जब बहस हो रही थी कोई बात को लेकर के, तो उन्हें एक पॉइंट ऑफ ऑर्डर पर बोलने की अनुमति दी और पूरी चीज़ रिकॉर्ड करा दी। और रिकॉर्ड कराने के बाद भैरों सिंह शेखावत जब खड़े हुए तो उनको कहा कि बैठिए भला ज़रा। और भैरों सिंह शेखावत की कही भी बातों को उन्होंने कहा कि विधानसभा जो भी नरेंद्र सिंह भाटी ने कहा है मैं उसे विलोपित करता हूँ। देखिए कितनी बड़ी बात है, जब आपको सारी बात कहला भी दो और विलोपित कर दो तो निश्चित रूप से वो राजनीति में विधानसभा के अंदर और विधानसभा के बाहर जो उनकी धाक थी, क्योंकि प्रतिपक्ष के नेता दो बार रहे वो राजस्थान में, और राजस्थान की राजनीति में जिस प्रकार की चीज़ें देखी और सुनी जाती है, उन्हें भी एक बार जब वो बाईपास कराने अमेरिका गए थे उस दौरान उनकी सरकार भी अस्थिर हो गई थी। भंवरलाल शर्मा जो आज भी वो कहते हैं कि अशोक गहलोत की खिलाफत कर रहे थे, तो वो भी भैरों सिंह शेखावत की सरकार को भी शशि दत्ता के माध्यम से धराशायी करना चाहते थे, लेकिन वो पहले आए राजस्थान, जयपुर आए और ऑपरेशन हुआ हुआ था, और चौकी ढाणी जो आज है वहाँ पर आठ दिन पहली बार विधायकों को बाहर रखा गया था। उससे पहले विधायक इस प्रकार से बाहर नहीं रहते थे। और फिर विधानसभा में उन्होंने पुरानी विधानसभा में बहुमत भी साबित किया। उस दौरान एक सुरक्षाकर्मी की पैंट भी उतारी गई, वो घटना भी घटी, और मदन दिलावर के गोपीचंद ने थप्पड़ भी मारा, हमने देखा। ये ये घटनाक्रम भी राजस्थान की राजनीति में एक नई चीज़ देखने को मिली। ये भी कहा जाए कि कि भैरों सिंह शेखावत ही ऐसे व्यक्ति थे कि पहली बार भी निर्दलियों के माध्यम से वो सत्ता को चलाते थे, मेल जोल करके कि जनता दल का विलय भी कराया उन्होंने अपने इसमें। ये भी कहा जा सकता है कि सुजान सिंह यादव, रोहतास कुमार, ज्ञान सिंह चौधरी, मंगलाराम और श्रीमती नरेंद्र कंवर को उन्होंने निर्दलियों का समर्थन लेते हुए अपनी सरकार भी बनाई दूसरी बार। और ये भी कहा जा सकता है कि जिस प्रकार से उन्होंने कैबिनेट मंत्री निर्दलियों को बनाया, राज्य मंत्री बनाया, पहली बार गुरचरण सिंह और मंगलाराम को उपमंत्री भी बनाया, तो राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में वो कम लोगों के बीच कैसे सरकार चलाई जाती है, जो आज अशोक गहलोत शासन को चला रहे हैं, उसी प्रकार से भैरों सिंह शेखावत भी बड़े निर्दलियों के माध्यम से बहुजन समाज पार्टी के लोगों को मिला करके, जैसे जगत सिंह और जगमाल को भी उन्होंने मिलाया था, तो कह सकते हैं कि ये राजनीति में किस प्रकार से स्थायित्व दिया जाता है, कम लोगों के माध्यम से अपने को अपने आप को किस प्रकार से अच्छा प्रदर्शन करें, नेताओं को बता दें कि हाँ किस प्रकार से वो, देखिए देश की राजनीति में भी हमेशा अगर भाजपा पे कोई संकट आता था तो भैरों सिंह शेखावत को याद किया जाता था। तो ये भी अटल बिहारी वाजपेयी के भी के शासन में भी वो प्रभावी रहे थे। अब अटल बिहारी वाजपेयी जब बने थे तो देखिएगा जिस प्रकार से उपराष्ट्रपति तक का चुन उन्होंने जो सफ़र तय किया और जिस प्रकार की बातें उन्होंने देश में स्थापित की, मैं उनको आज आज हमारे बीच में नहीं है। आज जो भाजपा का कार्यालय उनका खुद का निवास हुआ करता था, सरकारी निवास। ये भी बात सही है कि आज की राजनीति में उनकी दलीलें दी जाती है, उनके सिद्धांतों को बताया जाता है। नेता के याद करते हैं कि देखिए भैरों सिंह शेखावत इस प्रकार की राजनीति करते थे। आज राजनीति का स्तर ओछा और जिस तरह से निम्न स्तर पर गिर गया है, इसलिए हमें राजनीति के सिद्धांतों को जो उन्होंने स्थापित किए उनको अपनाना चाहिए। आज के नेताओं को उनकी जीवनी, इस प्रकार के then को समझाना चाहिए। जिस प्रकार से पुराने नेता अपने आप को विश्वास करके प्रतिपक्ष और सत्ता दोनों जगह धाक जमाने का काम जो किया, वो निश्चित रूप से स्मरणीय कहे गए कि आज उनकी यादों को हम ताज़ा देख रहे हैं कि मेरे को कभी कभी याद आते हैं कि जब हमें खोले के हनुमान जी वो अपनी दावत दिया करते थे तो बुलाते थे, खुद परोसते थे। उपराष्ट्रपति होने के बाद भी एक एक व्यक्ति को पूछते थे खाना खाया या नहीं खाया। तो एक अलग तरह का उनका रुतबा था, अलग तरह की वो थे। वो अपने कार्यालय में बैठते थे तो ये भी नहीं था कि कोई उनके लंबी कतार होती थी, सीधे कोई आके मिलते थे। कई बार वो आ, उनके देखिए एडवाइज़र कोचर साहब हुआ करते थे। कोचर साहब का कमरा नीचे दिया था। कई बार पत्रकारों से मिलने के लिए अपने कमरे में नहीं जाते थे, नीचे आते थे प्रेस एडवाइज़र के और साइड में कोचर साहब बैठ करके खुल करके खूब बात करते थे और बहुत सारी बातें कहते थे, बताइए क्या क्या हो रहा है, क्या चल रहा है। तो राजनीति में पत्रकारों के बीच में एक अहम मुद्दा, अहम चीज़ें कह कर के अपनी बातों को किस प्रकार से हेडलाइन बनवाना, किस प्रकार का खबर देना, किस तरह की बातें करना, जो खुल करके जो चीज़ राजनीति में पहले होती थी अब वो सब कुछ देखने को भी मिलती है। तो मैं भी कह सकता हूँ कि राजनेताओं का स्वरूप बदल गया है। पहले राजनेता स्वच्छ छवि और ऐसे हुआ करते थे कि तालमेल रखने वाले, ये मालूम करने वाले होते थे पत्रकारों से कि किस प्रकार का मेरा शासन चल रहा है, किस प्रकार का मुझे शासन करना चाहिए। तो अब नेताओं में इवेंट मैनेजमेंट जो चुनाव में आ गया है, पैसों की राजनीति आ गई है। तो ये ये अब पुराना लोग पैसों की राजनीति नहीं करते थे, वो निश्चित रूप से लोगों के माध्यम से लोगों के माध्यम से लोगों को काम करने वाले वो बना करते थे और सारी चीज़ें होती थी। अब वो नहीं है तो उनके सिद्धांतों को याद किया जाता है, उन्हें हम अब श्रद्धांजलि देते हैं। और जो कुछ इस राजस्थान को, देश को दे गए, वो आने वाला कई शताब्दियों तक याद किया जाएगा। भैरों सिंह शेखावत को विधायक के रूप में, मुख्यमंत्री के रूप में, प्रतिपक्ष के नेता के रूप में, उपराष्ट्रपति के रूप में और राष्ट्रपति का चुनाव लड़ने तक का जो सफ़र है वह एक राजनीतिक का पचास साल का जीवन एक देश में नया आयाम लोगों को देता है, राजनीतिकों को सिखाता है कि वो किस प्रकार से राजनीति के पुरोधा रहे, बाबोसा कहलाए, मतलब युवा से राजनीति शुरू की और बाबोसा बन करके इस देश से चले गए। हम उन्हें श्रद्धांजलि देते हैं।